Hello everyone, this is Javijayan, welcome to our YouTube channel, Saraswati Vidhiyah Partshala Friends, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिलते रहेंगे तो Friends, अब हम आपको त्यारी करवाएंगे TZT and PGT की UGC Net and Other Examination की इसके साथ चलती रहेगी लेकिन फिलहाल हमारा फॉकस रहेगा UPTZT and PGT एक्जाम पर और राजस्थान की TZT, PGT के फॉर्म भी निकले हुए हैं उन पर भी फॉकस रहेगा ठीक है तो अब हमें बात करते हैं कुछ चितर कारों के उनकी चितर की ठीक है तो जो ये चितर बना हुआ है ये एक बच्चा है और ये माँ है तो मा और बच्चे का चितर है ठीक है तो ये किसका चितर है ये जामिनी राय का है संथाल मदर एंड चाइल्ड ठीक है तो संथाल मदर एंड चाइल्ड जो ये है चितर है ये कौन सी मीडियम में बना है ये टैंप्रा ओन कार्ड ठीक है टैंप्रा ओन कार्ड पर बना है कार पर ठीक है ओर इसका साइस है इसका साइस है 35 in to 25 सेंटीमेटर ठीक और जामिनी राई के बार में बताएं तो जामिनी राई का जन्म 1870 में और इनकी डैत है 1972 ठीक है तो इनका timing period रहा है वे 1870 1997 72 का है ठीक जामिनी राय का तो फ्रेंड्स ये चित्र किसका है ये संथाल मदर और चाइल्ड का चित्र है जामिनी राय का ठीक है आगे देखते हैं इसके बारे में और चित्र जो है जामिनी राय का एक चित्र ये भी है तो इसमें क्या दिखाया गया है इसमें एक लेड़ी द तो ये जो पुजारीन ही है ये चित्र भी झामी निरान ने बनाया है तो 1887 से 1972 का它 तायमिंग पीरियड है और जो यह है चित्र बनाया यह अगर में पर बनाया है पहले किस पर था टैंपिरा उन क्रद कर जलता और जो इसका साइज להיות यह 67 x 37 cm है 67 x 37 cm ठीक है आगे दिखते हैं अब यह जो चित्र दिखाया गया है यह एक लेड़ी है ठीक है एक फेस दिखाया गया है एक लेड़ी है तो यह चित्र किसका है फेस ए लेड़ी ठीक है फेस आ लेड़ी तो यह चित्र रमिंदरनाट टैगोर का है तो यह कहा गया था पहले कि मैम आप जो भी चितर के बार में बताएंगे उसका हमें फोटो दिखाना तो इसलिए मैंने इस टाइप से करके यह वीडियो बनाया है तो एक face and lady का चितर है face of a lady का sorry face of a lady और यह है चितर अविंदना टैगोर का है और इनका टाइमिंग पीरिड क्या रहा है 1861 से 1941 ठीक है और यह जो चितर बना है water color on paper water color से बना है paper पर और इसका जो size है वो 32 into 24 cm है क्या है 32 x 24 cm ठीके आगे देखते हैं अब हम देखिए जो यह चित्र दिखाया गया है यह एक forest का सीन दिखाया गया है पेड़ है जंगल है यह एक आदमी है इनसान है और इसके हाथ में क्या है धनुश है तो इसका मतलब क्या है वहाथ में धनुश है और जंगल में है तो तो ऐसा ही चित्र है, यह ननाल बोस का 100 CTD scene है, ठीक है 100 CTD चित्र है, ननाल बोस का और ननाल बोस का जिडर क्या टाइमिंग पीरियेड है वह 1882 से 1966 तक का इनका टाइमिंग पीरियेड है ठीक है, और 100 CTD चित्र की बात करें तो watercolor on ink, watercolor and ink on paper ठीक है यह वाटर कलर और इंक से बना है किस पर पेपर पर बना है और साइज इसका क्या है 42.5 x 27.5 cm यह इस चित्र का हंटेड सीट्रीड का साइज है ठीक है आगे दिखते हैं अब हाँ देखिए यह चित्र है एक लेड़ी है हाथ जोड़े हुई है तो यह चित्र एक सती का चित्र है और यह ननलाल बोस का है चित्र ननलाल बोस का सती चित्र है वो अभी बताया था उपर भी 1882 से 1966 का टाइमिंग पीरियड है ठीक है और जो यह सती चित्र है यह Japanese wood block print on rice paper पर यह बना है rice paper होता है उस पर यह बना है और किससे Japanese wood block से बना है उससे print लिया गया है ठीक है और इस चित्र का जो size है वो 30 into 19 cm है 30 गुना 19 cm इस चित्र का size है तो जो सती चित्र है किसका है नंदलाल बोस यह है चित्र अब्दुल रह्मान चुगताई का है और अब्दुल रह्मान चुगताई का जो टाइमिंग पीरियड है 1897 से 1975 मैं अब 1897 में इनका born and died 1975 में मृत जनम इनका 1897 में हुआ था मृत्यू इनकी 1975 में हुई थी और जो यह है चित्र है यह water color on paper वाश में ठीक है यह है चित्र बना है ठीक और अगर बात करती है इस चित्र के size की तो इस चित्र का size है 37 सेवन इन्टू 14 cm ठीक है तो यह इस चित्र का size है अबदुल रह्मान चुगताई का यह चित्र है ठीक है आगे देखते हैं इस चित्र में क्या दिखाया गया है यह flute है बासूरी यह क्रिशन जी और यह राधा ठीक है राधा क्या कर रही है बासूरी को हाथ में नेरी और बजा रही है ठीक है यह कह सकते हैं यह सीख रही है बासूरी बजाना ठीक तो यह चित्र क्या है यह चित्र जो है राधा learning to play the flute from Krishna कि जो राधा है वो बासुरी बजाना सीख रही है किस से Krishna से तो यह है चितर किसका है हेमेंद्रनाथ मजुमदार का ठीक हेमेंद्रनाथ मजुमदार का जो टाइमिंग पीरियड है वो 1894 से 1948 है और यह है जो चितर बना है oil on canvas पर बना है और इस चितर का साइज जो है 94 x 79 cm ठीक है क्या है 94 x 79 cm जो है वो इस चितर का साइज है ठीक है यह है चितर किसका है रविंद्रनाथ टैगोर का किसका रविंद्रनाथ टैगोर का यह है चितर है और यह है चितर कपना यह है चित्र जो बना था किस चीज़ पर बना था पेपर पर बना था waterproof ink on paper ठीक है waterproof ink on paper और ग्रविंदर नाट टैगोर का जो timing period है 1861 से 1941 इनका timing period है और इस चित्र का साइज है वो क्या है 25.5 into 90.5cm और इस चित्र का जो title दिया गया है क्या दिया गया है क्या नाम है इसका jeumorphic form ओ मोर सिक्पर ठीक है तो इस चित्र के बाएर मैं हमने बास कर ली आगे देख ते हैंब हम इस चित्र में क्या दिखाया गया है यह एक पक्षी है जो कि क्या है जटायू ठीक है और इसका क्या हो रहा है बद हो रहा है ठीक है तो यह जो चित्र है यह किसका था राजा रवी वर्मा का किसका है राजा रवी वर्मा ठीक और राजा रवी वर्मा का जो टाइमिंग पीरि ठीक है 1848 से 1906 इन का टाइमिंग पीरिएड है और इस चित्र का टाइटल क्या है जटायू जटायू वर्ध क्या टाइटल है जटायू वर्ध और यह है चित्र किस पर बना है यह है चित्र कैनवास पर बना है किस पर बना है कैनवास पर बना है और किस कलर का यूज हुआ है ओ तो औल ऑल ओन कैन मास ठीक है और इस चितर का साइज क्या है इस चितर का साइज है इस चितर का साइज है ठीक है आगे दिखते हैं यह जो चित्र दिखाया गया है आपको यह किसका है यह चित्र जो है यह राजा रभी वर्मा का है और राजा रभी वर्मा का बॉर्ण टाइम 1848 से और टामिंग पीरिड इनका 1906 तक रहा है और यह जित अर्जुन सुबद्रा का है और इसका साइज है 76 x 127 cm ठीक है इस चित्र का साइज है आगे देखते हैं अब यह जो चित्र दिखाया गया है आपको यह जो चित्र है एक इस्त्री बैठी हुई है किसी पहाड़ी के पास ठीक है पेड़ के नीचे तो क्या है इस चित्र का नाम है लेडी सीटिड अंडर ट्री लेडी सीटिड अंडर ट्री की जो लेडी है वो बैठी हुई है टीडी के नीचे ठीक है पेड़ के नीचे बैठी हुई है तो यह जो चित्र है वो किसका है असीद कुमार हलदार का किसका असीद कुमार हलदार और असीत कुमार हलदार का जो timing period है वो क्या है 1819 से 1964 इनका timing period है और जो यह चितर बना है यह किस से बना है water color on paper ठीक है water color on paper और इसके साइज है क्या है 46.5 x 30 cm इस चित्र का साइज है ठीक है आगे देखते हैं यह है चित्र क्या है इस चित्र को देखने से क्या दिखाए देर है यह फिश है और यह कैट है तो कैट के मूँ में क्या है फिश है ठीक है बिली क्या खा रही है मचली ठीक है मतलब बिली के मूँ में क्या है मच तो यह जो चित्र है यह किसका है जामिनी रॉय का तो जामिनी रॉय का जो टाइमिंग पीरिड है वो है 1887 से 1972 यह इनका टाइमिंग पीरिड है और इस चित्र में बिल्ली क्या कर रही है जामिनी रॉय को खा रही है और जो चित्र बना है यह किस से बनाया वाश ओन बॉल्ड ठीक है और इस चित्र का साइज क्या है 47 इंटू 29 सेंटीमीटर जो है इस चित्र का साइज है ठीक है आगे दिखते हैं बस आज की यही सीरीज थी हमारी और फ्रेंट अगर आपको व्यूडियो अच्छा लगा है तो व्यूडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमने अपना वाट्सप ग्रूप भी बनाया हुआ है टेलिग्राम ग्रूप भी बनाया आप क्लिक करके आप ग्रूप पर जोइन हो सकते हैं थैंक यू वेरी मच